हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बनाम पाकिस्तान एंड ये मुकाबला खेला जाएगा द चिन्नास्वामी इन बैंगलोर। अब ये ग्राउंड जाना जाता है बहुत सारे रन्स के लिए, तो वही हिसाब से हम अडेप्ट करेंगे हमारी स्ट्रैटेजी थ्रू आउट this preview. तो ये प्रीव्यू में एंड तक बने रहिए ताकि आप जान पाए पिच रिपोर्ट, वेदर रिपोर्ट, क्या है एक्सपेक्टेड कंडीशंस एंड साथ साथ में कैसे आप अपनी बेस टीम को ऑल्टर कर सकते हो। विन प्रेडिक्शन इस गेम के लिए ऑस्ट्रेलिया I think favourites होने चाहिए इस मुकाबले में, एज अटैकिंग बैटर्स ज्यादा है इनके पास एंड कुछ ऐसे भी प्लेयर्स हैं जो आरसीबी के लिए काफी मैचेस यहाँ पे खेल चुके हैं। हमारी जो मिनी जीएल्स एंड एसएल्स की स्ट्रेटजी है सिमिलर रहेगी, इवन दो टीम थोड़ी बदलेगी। लाइक कल के गेम में हमने देखा कि इवन दो रोहित काफी रन मार के गए, वो भी बहुत इंपैक्ट के साथ, फिर भी बुमराह स्लाइटली उनसे आगे थे even on a good batting pitch in terms of points. तो ये छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है। कल हमारा लक खराब with Hardik Pandya getting injured, कुछ मौका नहीं मिला उन्हें। But anyway moving on to the game, बहुत बड़ा गिव है MyMaster11 App पे अभी साइन अप कर लो, ऐप का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में and Exchange22 no GST no TDS app. So ensure आप ये दोनों ऐप्स पे साइन अप करें and join us at the rate fantasy cric pro on Twitter and Telegram. दोनों लिंक्स है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो आप एक्सेस वही से करिए ताकि कोई फेक चैनल से ना जुड़े। And like always remember to like, comment, share and subscribe ताकि ये कंटेंट आगे और लोग तक पहुंच पाए। एंड अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो आप खुद भी इस कंटेंट को बिल्कुल शेयर करेगा। चलते हैं वेदर रिपोर्ट की तरफ। Clear sunny weather expected for the game, तो एक पूरा मुकाबला यहाँ पे हमें देखने को मिलना चाहिए। So no issues on this front unless कोई अनसीजनल रेन यहाँ पर आ जाए। अब चलते हैं पिच की तरफ, तो बेल्टर ऑफ अ पिच है यहाँ पे। आप देख सकते हो तो कि वैसे ग्राउंड्स पे क्या हो जाता है, एक साइड जब 67 69 मीटर्स है तो दूसरे साइड 70 मीटर्स होती है, बट यहाँ पे आप देख रहे हो कि दूसरा साइड भी काफी छोटा है 56 51 metres and all in all ये डायमेंशंस प्रीटी मच सिमिलर रहेंगे। दूसरे साइड भी आप स्क्वायर देखो तो 57 एंड 63 मीटर्स है, तो यहाँ पे स्पिन के लिए तो वैसे कुछ खास मदद रहती नहीं है, पेस को कभी कभार स्टार्ट में हेल्प मिल जाती है, बट ये ऐसा ग्राउंड है कि क्योंकि डायमेंशन इतने ज्यादा स्मॉल है, आपको ज्यादा बैटर्स यहाँ पे लोड करने पड़ेंगे। एज इशू क्या है कि अगर कोई भी बैटर यहाँ पे सेट इन हो गया तो काफी रन मार सकता है। हमने देखा even in the IPL 20 overs के गेम्स में 170 से कम कोई स्कोर यहाँ पे बना नहीं, एकदम एक चेजिंग वाला ग्राउंड था यहाँ पे एंड 225 229 तक भी यहाँ पे स्कोर्स गए, तो काफी हाई स्कोरिंग गेम यहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं in terms of ODIs. ODIs में भी यहाँ पे 300 से अबव ही ऑन एन एवरेज बनते हैं, maybe now with modern batting हमें 350 प्लस भी यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट बात इस प्रीव्यू की। स्क्वाड न्यूज की बात करें तो सिर्फ एक जो इंपॉर्टेंट चीज है कि पाकिस्तान की स्टार्टिंग लाइनअप पे मे बी कुछ अनसर्टेनिटीज हो, एज हमने सुना है कि कुछ वायरल इन्फेक्शन है उनके स्क्वाड में। अब क्या अब तक वो लास्टेड है या सब ठीक हो गए, इसका कुछ कंफर्मेशन नहीं हमारे पास, बट जो भी मैं पाकिस्तान के प्लेयर्स को डिस्कस कर रहा हूँ मे बी उनपे कुछ अनसर्टेनिटी हो, इस बात का ध्यान रखिएगा। एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 की बात की जाए तो I am expecting Pakistan to come out with a similar 11। एक जो चेंज हो सकता है इस ग्राउंड पे वो एक स्पिनर कम कर सकते हैं, एज यहाँ पे आपको स्पिन के ओवर्स निकालने में बहुत दिक्कत होगी। इनफैक्ट ओवर the years मैंने जो भी स्पिनर्स को यहाँ पे डालते हुए देखा except for Chahal, I don't think किसी का ऐसा कुछ खास प्रभाव वो बना पाए इस ग्राउंड पे। तो अनलेस एक बहुत ही अलग दिन हो यहाँ पे, I think कि स्पिन को मे बी थोड़ी यहाँ पे मुश्किल आयतें हो सकती है। सो don't be surprise कि यहाँ पे मोहम्मद वसीम या एक एक्स्ट्रा पेसर को वो ले आए, बट अनलाइकली है क्योंकि ये प्रेफर करते हैं कि नंबर सेवन नंबर एट तक उनकी बैटिंग हो। ऑस्ट्रेलिया की बात की जाए तो वापस यहाँ पे सिमिलर लाइनअप मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे दो प्लेयर्स हैं जो ग्लेन मैक्सवेल, जॉश हेजलवुड, जो रिसेंटली यहाँ पे खेल रहे हैं आईपीएल में। एंड अगर आपको याद है, एंड अगर नहीं याद है तो आप जाके कोई पुरानी फोटोज देख सकते हो। स्टीव स्मिथ भी एक टाइम पे इनके स्क्वाड में रहते थे, ज्यादा खेलने का मौका नहीं मिला था इन्हें। मार्कस स्टोइनिस भी पहले इनके लिए खेल चुके हैं। तो इनके पास अब यहाँ पे है चार प्रॉपर पेसर्स, तीन मेन पेसर्स इनके प्लस स्टोइनिस, एंड बाकी के ओवर्स होंगे बिटवीन जैम्पा एंड मैक्सवेल। अब ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पे जैम्पा ने अगर अडेप्ट नहीं किया, इवन तो ये भी यहाँ पे खेल चुके हैं, बट अगर अडेप्ट नहीं किया ठीक से तो हो सकता है कि यहाँ पे स्टोइनिस की वैल्यू बढ़ जाए, क्योंकि यहाँ पे फोर्थ पेसर काफी क्रूशल हो सकता है, स्पेशली अगर they get a hold of Maxwell और जैम्पा। तो इस बात का ध्यान रखिए कि from these two playing 11 I think कि Marcus Stoinis even though low select pick है, ज्यादा चर्चा में नहीं रहे हैं of late, but I think maybe इनकी वैल्यू यहाँ पे बढ़ सकती है अलॉन्ग विद मिचेल मार्श, क्योंकि Mitchell Marsh not only with the bat but वो थोड़े मीडियम पेस ओवर्स भी डाल सकते हैं। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। And remember to sign up on the MyMaster11 and Exchange22 apps. दोनों apps no GST and Exchange22 TDS भी नहीं चार्ज करता। दोनों ऐप्स के लिंक्स है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंड हमारा Refer Code है वहां पे FCP। अब चलते हैं टीम ऑस्ट्रेलिया की तरफ। David Warner, I think while batting इनकी बहुत अच्छी रहती है हमेशा, इन्होंने कैचेस कितने सारे लिए। अब जाके लास्ट कुछ गेम्स देखो, जहां तक मुझे याद है हर गेम में दो से तीन कैच कैचिंग पोजीशंस में रहते हैं हमेशा। सो I think आपको वहीं से एक विकेट जितने पॉइंट्स वो ला देते हैं एंड फैंटेसी वैल्यू इनसे काफी अच्छी रहती है जनरली ऐसे ट्रैक पे, अनलेस हमको लग रहा है कि स्टार्टिंग में कुछ मूवमेंट हो या शाहीन इनको आउट कर पाए जल्दी, I don't think उसके अलावा कुछ खास थ्रेट रहेगा इनका। Same for Mitchell Marsh, and Mitchell Marsh आपको यहाँ पे एक और पहलू देंगे, वो होंगे कुछ overs of medium pace. So I don't think कि ऐसे वेन्यू पे इन्हें तो मैं बिल्कुल नहीं ड्रॉप करूंगा। डेविड वार्नर मे बी अगर ऐसी कोई न्यूज आए कि स्टार्टिंग में कुछ मूवमेंट हो, बट मिचेल मार्श के साथ क्या हो जाता है कि अगर ये सेटल हो गए तीन चार ओवर में तो ये dream team captain vice captain बनने की भी चांसेस रख सकते हैं, इसलिए इनका रिस्क मीटर है क्योंकि ये स्टार्टिंग से ही शॉट्स वैसे खेलने जाते हैं। फिर चलें स्टीव स्मिथ की तरफ। I think classical batter, सिर्फ एक चीज जो इनके लिए वीकनेस बन सकती है ऐसे ट्रैक पे, जब वो चेस कर रहे हैं to adapt to the pace of the game, ये एंड मानस लाबुशेन, खाली ये एक वीकनेस हो सकती है। बट क्या मैं इन्हें बेस टीम में ड्रॉप करूंगा इवन इन अ चेस? बिल्कुल नहीं है। मैं आपको सिर्फ जीएल के हिसाब से बता रहा हूँ, but in my base team he'll definitely be there.
एंड इनका रिसेंट फॉर्म वाइल एक दो छोटी इनिंग्स आई हैं उनकी, उसके पहले काफी अच्छा रहा है। So I don't think too much to fidget with with Steve Smith. फिर चले मानस लाबुशेन की तरफ, ज्यादा खेले नहीं है पाकिस्तान के सामने पहले, एंड इन पे मैं थोड़ा 50-50 हूँ इन दिस गेम. एज अगर पहले बैटिंग करते हैं मे बी फिर भी इजीली अडेप्ट कर जाएं, बट इन अ चेस थोड़ी प्रॉब्लम्स इन्हें आ सकती हैं। So sort of a 50-50 player. Glenn Maxwell definitely in your team. ये आपको हर गेम में 10 ओवर दे रहे थे, मे बी ये गेम में 10 ना दे, बट 5 से 6 ओवर तो मैं फिर भी देख रहा हूँ इनसे। एंड जैसे पाकिस्तान की स्पिन अटैक का फॉर्म रहा है कुछ खास नहीं रहा है, तो ये वही मिडिल ऑर्डर में आके कैप्चर कर सकते हैं चीजों को। एंड याद रखिए कि जो प्रैक्टिस मैच हुआ था अगेंस्ट पाकिस्तान, वहां भी उन्होंने 50 जड़ी थी, तो याद रखिए इस बात का कि उनकी परफॉर्मेंस वहां भी काफी अच्छी थी। Josh Inglis while last game अच्छा खेल के आ रहे हैं, उसके पहले कुछ खास फॉर्म नहीं रहा है। एंड वाइल पाकिस्तान की spin attack out of form है, इनको थोड़ा अडेप्ट करने में समय लगा है, उतना खेला नहीं इनके सामने। So again a challenging pick, and क्योंकि आपके पास रिजवान ऑलरेडी है सेक्शन से, एटलीस्ट बेस टीम में तो ये नहीं रहेंगे, जीएल में आप इन्हें ट्राई कर सकते हो, specially while batting first. Marcus Stoinis, जैसे मैंने कहा इनकी वैल्यू इस गेम में काफी अप जा सकती है, इनके जो इनकी जो पेस बॉलिंग है यहाँ पे ज्यादा यूज हो सकती है। फर्स्ट बॉलिंग में, फर्स्ट बैटिंग में, दोनों सिनेरियोज में I am expecting that his value goes up. So Marcus Stoinis मेरी बेस टीम में 99% ये बिल्कुल रहेंगे। पैट कमिंस, आई इनके लिए एक तकलीफ हो सकती है कि फर्स्ट बॉलिंग में हमने देखा इनका फॉर्म कुछ खास नहीं रहा। अब अगर हमें लग रहा है कि सेकंड बॉलिंग में एक बहुत बड़ा स्कोर ये डिफेंड करेंगे, तो वो हिसाब से मेरी इनको एंड में आके कुछ विकेट मिल जाए, तो वो हिसाब से ये पिक बन सकते हैं। एल्स इन फर्स्ट बॉलिंग मेरे लिए काफी 50-50 कॉल है। हमें पता है कि हमारे पास दो दूसरे पेसेस हैं, प्लस इतने सारे बैटिंग ऑप्शंस भी हैं इस स्पेसिफिक वेन्यू पे। Exchange22 लीडर बोर्ड मत मिस करना, कुछ टॉप प्राइजेस हैं यहाँ पे आप सभी के लिए, तो इंश्योर आप बिल्कुल पार्टिसिपेट करें and make best use of the benefits because no GST and no TDS. Mitchell Starc first bowling, second bowling दोनों सिनेरियोज में मेरी टीम में रहेंगे। एज डेथ में भी ये डेफिनेटली डालेंगे। हमने देखा है विद कमिंस एंड हेजलवुड वो इंटरचेंजेबली डेथ में डाल रहे हैं, बट ये बिल्कुल आके डाल रहे हैं। एंड पाकिस्तान के दोनों जो ओपनर्स हैं, specially Abdullah Shafique is inexperienced and Imam ul Haq is out of form, so ये यहाँ पे आके कुछ अर्ली विकेट्स लेके दे सकते हैं आपको। And same will be the case with Josh Hazlewood. अब याद रखिए कि जॉश हेजलवुड इस ग्राउंड पे काफी बॉलिंग कर चुके हैं, तो इन्हें कुछ तो आइडिया होगा कि कहाँ डालना है एंड किस टाइप की बॉलिंग इन्हें करनी है यहाँ पे। एंड याद रखिए कि स्टार्क का फॉर्म पाकि, रादर रिकॉर्ड पाकिस्तान के सामने काफी अच्छा है एंड हेजलवुड एंड कमिंस का सॉर्ट ऑफ एवरेज है। तो अगर हमें कुछ भी न्यूज मिलती है in terms of who will bowl in the death, उस पे कमिंस एंड हेजलवुड पे कॉल लिया जाएगा, but at least two Australian pacers along with Stoinis मैं लेके जाऊंगा इस मुकाबले में।
एडम जैम्पा वापस ये सिर्फ वही सिनेरियो में आएंगे टीम में अगर मुझे लग रहा है कि ऑस्ट्रेलिया सेकेंड इनिंग्स में एक बड़ा स्कोर डिफेंड करेगी। आइडियली ऐसा गेम है कि अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है तो हमारे लिए इन टर्म्स ऑफ फैंटेसी थोड़ा पिक करना आसान हो जाएगा। इस पाकिस्तान के पास भर भर के ऐसे प्लेयर्स हैं इन द टॉप ऑर्डर जो फैंटेसी पॉइंट्स तो आपको दे सकते हैं, बट क्या उससे वो अपने टीम को गेम जिताएंगे वो हमें नहीं पता। एंड फिर क्योंकि उन स्लॉट्स में उन्हें लेना ही पड़ेगा, फिर हमें ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स को फिट करने में वहां पे मुश्किलातें आ सकती है। तो ये हुई जैम्पा की बात। Cameron Green unlikely to play, but I am not too sure कि क्या उनकी अपॉर्चुनिटीज रहेंगे। Same for Alex Carey, as last game में अच्छी पारी खेल के आ रहे हैं जॉश इंग्लिस। अब चलते हैं टीम पाकिस्तान की तरफ। इमाम उल हक, अब अगर कोई भी वेन्यू है जहां पे ये इन फॉर्म आ सकते हैं, I think यही वेन्यू आइडियल होगा। सो अगर हमें बिल्कुल भी लग रहा है कि स्टार्क को कुछ भी नहीं मिलेगा अप टॉप तो इन्हें लिया जा सकता है। एल्स I think काफी 50-50 पे किए भी। अब्दुल्ला शफीक इंप्रेसिव लगे, इंडिया के सामने भी कुछ अच्छी ड्राइव्स खेली इन्होंने, बट, uh, वही होता है that with quality in front of you it is going to be a different test. And मुझे लगता है that with the Pakistan pace in front of Hazlewood and Starc, I don't know कि कितने समय वो लास्ट कर पाएंगे। बाबर आजम वापस इनका रीसेंट फॉर्म कुछ इतना इंप्रेसिव नहीं रहा है, बट फर्स्ट बैटिंग में इन पे रिस्क लेना not to recommended, क्योंकि हमने देखा in front of India also आके आराम से 50 मार के गए फिर आउट हो गए। चेज में फिर भी इन पे चांस लिया जा सकता है। Mohammad Rizwan I think from all the batters best form में यही रहे हैं अब तक, एंड प्लस इनके साथ आपको कीपिंग वैल्यू भी मिल जाती है। So not too much point taking a risk, specially क्योंकि हमें पता है कि जो ऑस्ट्रेलियन ऑप्शन है in terms of quality much lower, but GL में आप सिर्फ ये चांस ले सकते हो in chase, else not. Saud Shakeel last game में कुछ खास नहीं कर पाए, बट उसके पहले ठीक ठाक लगे मेरे हिसाब से। ऑब्वियसली ये सिर्फ एक जीएल पिक बनेंगे, टॉप ऑर्डर में इतने सारे ऑप्शन है कि ये बेस टीम में बिल्कुल फिट नहीं होंगे। इफ्तिकार अहमद, अब ये एक इंटरेस्टिंग पिक है मेरे हिसाब से। ये सिक्स बॉलर है टीम के, एज जिस एंड जिस टाइप की बैटिंग करते हैं ये, ये ग्राउंड इन्हें बिल्कुल सूट होना चाहिए। प्लस ये ऐसा वेन्यू है जहां पे आपके सिक्स बॉलर को आपको 90% टाइम्स लाना ही पड़ेगा, क्योंकि एक ना एक बॉलर का दिन वैसे तो यहाँ पे खराब जाता ही है। तो Iftikhar Ahmed interesting pick, if Pakistan bat first then maybe इनको कंसिडर कर जाऊं, totally based on toss and conditions. Shadab Khan if is bowling second definitely मेरी टीम में रहेंगे, if is bowling first then I don't think मेरी टीम में रहेंगे। एज ये जिस टाइप की बॉलिंग करते हैं, जब अंडर प्रेशर आप डाल रहे हो एंड तब आप 80 एंड 90 रन भी देके दो विकेट्स ले जाओ तो फैंटेसी के हिसाब से हमारा काम बन जाता है, क्योंकि under pressure the batters force to attack him, but when the batter is not under pressure and setting a score, तब क्या हो जाता है कि इनकी जो बैट बॉल्स हैं उस पर उनको विकेट्स नहीं मिलती है, एंड हेंस मेरे हिसाब से फर्स्ट बॉलिंग में इनकी वैल्यू काफी डाउन हो जाती है, and with the bat in a chase I don't favour him. Mohammad Nawaz total opposite in the way he bowl है, जिस तरीके की बॉलिंग करते हैं एकदम sharp on the stumps, and इस इनकी वैल्यू बढ़ जाएगी जब वो सेकंड बॉलिंग करेंगे, एज फिर जो इनकी डिफेंसिव बॉलिंग है वहां पे अटैक करना काफी मुश्किल हो सकता है। तो मोहम्मद नवाज अगर सेकंड बॉलिंग करते हैं मैं इन्हें कंसिडर करूंगा।
शाहीन शाह अफरीदी, इनका जो रिसेंट फॉर्म रहा है कुछ खास नहीं रहा है। इंडिया के सामने भी जो विकेट्स मिले I think were on average delivery. Shubman Gill average delivery पे एंड रोहित शर्मा भी तब अटैक करने जा रहे थे, काफी ऊंचे स्कोर पे थे। तो अगर अपफ्रंट मूवमेंट नहीं है एंड अगर मुझे लग रहा है कि डेथ में इनका कुछ खास इंपैक्ट नहीं रहेगा, maybe I drop him. Second bowling में तो काफी टफ होगा इन्हें पिक करने, फर्स्ट बॉलिंग में 50-50 कॉल। हसन अली ये ऐसे टाइप के बॉलर हैं कि जिस दिन पे Shaheen and Haris Rauf economically डालते हैं वो दिन पे विकेट्स आके ये ले जाते हैं, टू फॉर नाइनटी या टू फॉर एट्टी वाला स्पेल डाल के। क्योंकि प्रॉब्लम क्या है कि जो बाकी दो बॉलर्स हैं उनकी जो क्वालिटी गल्फ है मच हायर है इन कंपैरिजन टू हिम, तो इनको बैटर्स ज्यादा अटैक करने जाते हैं, वहां पे इन्हें कभी कभार विकेट्स मिल जाते हैं। So totally a toss based call, but 90% at least अभी के लिए तो मेरी टीम में नहीं रहेंगे। जो ऑस्ट्रेलिया का फिनिशिंग ऑर्डर है काफी स्ट्रॉन्ग है, तो अगर स्टोइनिस एंड मैक्सवेल भी इन्हें विकेट्स देने लगे हैं so then there are some life problems there. Haris Rauf काफी अच्छी पेस है इनकी, फर्स्ट बॉलिंग में डेफिनेटली टीम में रहेंगे एज ये इन द डेथ बहुत ही ज्यादा वैल्यूएबल है। सेकंड बॉलिंग में अगर मुझे लग रहा है पाकिस्तान एक अच्छा खासा स्कोर सेटअप करेगी तो अंडर प्रेशर ये काम आएंगे। बेस्ट पार्ट अबाउट हिम, काफी अटैकिंग बॉलिंग करते हैं, तो विकेट्स लेने जाते हैं ये and Shaheen all the time. तो ये वही हैरिस की बात। Fakhar unlikely to play and Mohammad Wasim maybe a 50-50 call. खेलेंगे भी तो ऐसा नहीं है कि बेस टीम सीधा आ जाएंगे, जीएल में मे बी कंसिडर किया जाए। अब चलते हैं Matchups एंड बेस टीम की तरफ। तो Matchups की बात की जाए, मोहम्मद रिजवान आउट हुए हैं एडम जैम्पा को यहाँ पे 3 बार एंड स्ट्राइक रेट भी कुछ खास नहीं है। उसके साथ साथ आउट हुए हैं कमिंस को भी 3 बार एंड स्ट्राइक रेट यहाँ पे सिर्फ 56 का। तो जीएल में जब आपको ये रिस्क लेना है इन बॉलर्स पे आप बिल्कुल फेवरेबिलिटी ले सकते हो। बाबर आजम आउट हुए हैं हेजलवुड को 2 बार एंड स्ट्राइक रेट यहाँ पे काफी एवरेज है। तो ये ऑब्वियसली ज्यादा जीएल के हिसाब से रिस्क है, बट बिल्कुल आप ये Matchups को याद रखिए, जब आप इन प्लेयर्स को ड्रॉप कर रहे हो तब इन बॉलर्स को बिल्कुल फेवर करेगा। अब चलते हैं बेस टीम, और बेस टीम के पहले इंश्योर कि आप सभी फ्री कॉन्टेस्ट अभी के अभी ज्वाइन कर ले on the MyMaster11 app. 50,000 का फ्री कॉन्टेस्ट है, ऐप के लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। कीपिंग सेक्शन से स्टार्ट करें, सिमिलर पैटर्न में जाएंगे, पहले जो हमारे स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स हैं उन्हें लेंगे and then we'll fill in the blanks. Mohammad Rizwan बिल्कुल रहेंगे दोनों सिनेरियोज में। Babar Azam, Steve Smith, I think ये भी दोनों सिनेरियोज में रहेंगे। सेम फॉर मिचेल मार्श, जिस टाइप की बैटिंग है उनकी ये ट्रैक पे काफी लीथल हो सकते हैं। ऑलराउंडर्स में Glenn Maxwell and Marcus Stoinis, I think ये दोनों काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे हमारे लिए। And in the bowling section Mitchell Starc and Josh Hazlewood, ये दोनों crucial along with Haris Rauf. अब ये हो गई आपकी 9 स्लॉट्स पिक बेस्ड ऑन हमने जो प्लेयर वन पेजेस में डिस्कस किया। हमारी जो लास्ट जो यहाँ पे 2 स्लॉट्स है वो क्या बेसिस पे आप ले सकते हो। अब अगर ऑस्ट्रेलिया सेकंड बॉलिंग करती है तो यहाँ पे मैं एक स्लॉट में लूंगा Adam Zampa. If Australia bowls first then either I will go with Cummins, and अगर मुझे लग रहा है बहुत ही अच्छी बैटिंग ट्रैक है then I might go with one extra Pakistani batter और इफ्तिकार अहमद। सो इफ्तिकार थोड़े ज्यादा सेफ हैं फ्रॉम द पर्सपेक्टिव कि आपको 2 डिपार्टमेंट से वो कंट्रीब्यूशन लाके दे सकते हैं।
एंड इफ हमें लग रहा है कि पाकिस्तान एक अच्छा स्कोर भी सेट कर जाए, then in second bowling I can go with Shadab Khan. तो एक स्लॉट हो सकता है शादाब खान का एंड एक स्लॉट में जा सकता हूँ विद डेविड वार्नर। जो अगर आपको जाना रिस्क नहीं लेना है, डेविड वार्नर ऐसे टाइप के प्लेयर हैं कि अपने खराब दिनों पे भी 25-30 पॉइंट तो कैसे ना कैसे मिला के आपको दे ही दे देते हैं। तो I think काफी सेफ चॉइस बन सकते हैं यहाँ पे डेविड वार्नर। आप कैप्टन वाइस कैप्टन के पहले I hope आप सभी इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड में बिल्कुल पार्ट ले रहे हैं। ये चल रहा है MyMaster11 App पे इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड। उसमें आपको क्या करना है, ज्यादा से ज्यादा लीग्स आप जैसे ज्वाइन करोगे आप इस इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड में आपके रैंक्स इंप्रूव हो जाएंगे। एंड अगर आपको ज्यादा इन्वेस्ट नहीं करना है तो आप ये पॉइंट्स लीडर बोर्ड में पार्ट ले सकते हो। उसमें आपको क्या करना है, सिर्फ आपको ग्रैंड लीग ज्वाइन करनी है एंड जैसे आप ग्रैंड लीग ज्वाइन कर लोगे आप पार्ट हो जाओगे इस लीडर बोर्ड के। तो ज्यादा से ज्यादा टीम से ग्रैंड लीग आप ज्वाइन करेंगे तो आपकी जो बेस्ट टीम है उसकी पॉइंट्स गिने जाएंगे टुवर्ड्स the leader board. तो बिल्कुल पार्ट लीजिएगा एंड इंप्रूव your ranking. अब चलते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन। तो कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए, I think Glenn Maxwell अगर पहले बैटिंग करते हैं सेकंड बॉलिंग करते हैं तो काफी अच्छी चॉइस बन सकते हैं। फिर अंडर प्रेशर है, विकेट्स भी मिलेंगे while bowling second. I don't know कि पिच से उन्हें कितनी मदद मिलेगी। Vice captain safe choice, I think Steve Smith एक अच्छी चॉइस है। बाबर आजम के साथ भी अगर आप जाना, जाना है तो आप जा सकते हो। एंड मार्कस स्टोइनिस, अब मार्कस स्टोइनिस समझिए ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग कर रही है ना, हम श्योर नहीं है कि मैक्सवेल का कितना इंपैक्ट होगा while bowling first. I think Marcus Stoinis का इंपैक्ट उस सिनेरियो में बन सकता है। तो ये हैं कुछ चॉइसेस, आपको सेफ जाना है तो I think सारे batters will be safe choices. जो बैटर्स को हमने पिक किया है, जिस टाइप की पिच है, I think काफी सेफ होंगे। बट जो भी हमने अब तक डिस्कशन की है वो की है बेस्ड ऑन the pitch. अब अगर पिच अलग है तो हमको प्लान्स वही हिसाब से ऑल्टर करने पड़ेंगे। अब चलते हैं हमारे Grand League Options की तरफ। तो Grand League Options की बात की जाए, Imam Iftikhar while batting first will be good low select picks, as फिर उन्हें मौका अच्छा खासा मिलना चाहिए। एंड हमें पता है कि जब प्रेशर नहीं होता है एंड विदाउट प्रेशर इमाम खेलते हैं तो वहां पे कुछ रन वो बना सकते हैं। Low select dark horse picks while bowling second, Nawaz, Shadab and Cummins. अगर आपको नहीं पता क्यों तो जो प्लेयर वन पेजेस है उस पर स्क्रॉल बैक करिए, आप समझ जाओगे। High select dropless bombs, Shaheen Afridi based on his form, जिस तरीके की बॉलिंग कर रहे हैं। I know कि हैरिस का फॉर्म भी कुछ खास नहीं है, बट जो पेस है उनके पास वो थोड़े ले, वो थोड़े समय उनके लिए एक्स फैक्टर बन सकता है। प्लस याद रखिए कि हैरिस काफी इन प्लेयर्स के साथ बीबीएल में खेल चुके हैं तो उनके कुछ स्ट्रेंथ्स वीकनेसेस बिल्कुल जानते होंगे। Babar while chasing, already told you why. Grand League captaincy vice captaincy choices, Maxwell, Shadab and Babar. Batting second, Rauf and Starc, and in both situations Steve Smith and Marcus Stoinis. तो ये हमारी Grand League Options. अब चलते हैं Exchange22 पिक्स की तरफ। तो अब चलते हैं Exchange22 पिक्स की तरफ and we start with Australia. I think Marcus Stoinis को मैं अभी ही ले लूंगा, चाहे वो फर्स्ट बॉलिंग करें या सेकंड। एज I think बहुत ज्यादा वैल्यू मुझे लग रही है उनके साथ। I know throughout the preview काफी हाइप किया, उन्हें पता चला कि ओवर्स भी कम मिले एंड बैटिंग भी कम, बट आपको मैं लॉजिक बता चुका हूँ उस चीज का, क्योंकि स्पिन को यहाँ पे मुश्किलातें हो सकती है, तो कुछ शेयर्स आप पहले लेके रखिए एंड फिर अगर हमें पता चलता है कि फ्लैट डेक है तो फिर आप और शेयर्स वहां पे ले सकते हो। एंड उसके अलावा ऑस्ट्रेलिया से जो भी मुझे प्लेयर्स देखे आई थिंक काफी ओवर प्राइस थे। एज इन सारे प्राइस पॉइंट्स को क्रॉस करने के लिए with batter you will need more than 50 runs and with the bowler you will need more than 2 wickets, जो थोड़ा सा ट्रिकी है विद प्रॉफिट पॉइंट्स। ग्लेन मैक्सवेल एक ठीक ठाक पिक है, अगर फर्स्ट बैटिंग करते हैं सेकंड बॉलिंग करते हैं तो कुछ शेयर्स उनके मैं बिल्कुल लूंगा। पाकिस्तान की बात की जाए तो यहाँ से भी पिक्स काफी ट्रिकी हैं, but Haris Rauf while bowling first at 42 is looking like an attractive choice and Iftikhar Ahmed while batting first at 37, as ये दोनों से फिर काफी अच्छी वैल्यू हमें मिल सकती है। इंश्योर कि आप सब भी अपने Exchange22 के पिक्स अभी के अभी कर लीजिए। ऐप का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आपको मिल जाएगा rupees 50 real cash on sign up. Like always, remember to join us at the rate Fantasy Cric Pro on Twitter and Telegram for all the final teams and updates, and like button जरूर हिट करिएगा। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in.